नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel BEERU ACADEMY पर। सुपर टेट के एग्जाम की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे हिंदी के टॉप महत्वपूर्ण टेन प्रश्नों की। पूरे वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, चैनल का सपोर्ट कीजिए, वीडियो को शेयर करिए, ताकि इसी तरह के निरंतर जो है कहीं ना कहीं जो ऑथेंटिक प्रश्न हैं वो आप सभी के पास आते रहें। आइए पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न पूछ रहा है, हिंदी का पाणिनि किसे माना जाता है? बता दे डियर, जो हिंदी का पाणिनि है वो किशोरी दास वाजपेयी जी को माना जाता है। इसका जो ए ऑप्शन है एकदम करेक्ट है, नोट डाउन कर लीजिएगा। हिंदी का पाणिनि, संस्कृत के पाणिनि आप जानते ही हैं, उनका नाम ही था पाणिनि। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न डियर कह रहा है, मैथिल कोकिल के नाम से किसे जाना जाता है? क्या विद्यापति को, सूरदास को, कबीरदास को या नंददास को? तो जो मैथिल कोकिल है डियर वो विद्यापति को माना जाता है। नोट कर लीजिएगा ए ऑप्शन। कई बार किन्हीं विशिष्ट एग्जामों में इस तरह के प्रश्न जरूर पूछे गए हैं। मैथिल कोकिल कई बार पूछा गया है, नोट कर लीजिए, विद्यापति को कहा जाता है। बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है, कवियों का कवि किसे माना जाता है? बहुत बार आया है हर एक एग्जाम में। कवियों का कवि क्या मतिराम को कहा जाता है, शमशेर बहादुर को कहा जाता है, या बिहारी जी को कहते हैं, या राजा शिव प्रसाद जी को कहा जाता है? बता दे डियर, जो कवियों का कवि है वो कहीं ना कहीं शमशेर बहादुर जी को कहा जाता है। इसका सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बिहारी जी ने मात्र बिहारी सतसई की रचना की थी जिसमें सात सौ उन्नीस दोहे हैं, इनको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। मतिराम जी की एक महत्वपूर्ण रचना है रसलीन, ये भी आप साथ ही साथ नोट डाउन कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्न में से अर्धस्वर किसे माना जाता है? अर्धस्वर डियर या और वा को कहते हैं, ये आप साथ ही साथ ऐड कर लीजिएगा। अगर रा को पूछे क्या है तो रा को प्रकंपित व्यंजन कहते हैं। ला को अगर पूछ ले तो कहीं ना कहीं इसे पार्श्विक व्यंजन कहा जाता है, साथ ही साथ नोट डाउन कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर पांच की। नुक्ता का प्रचलन सर्वप्रथम किसने प्रारंभ किया था? नुक्ता, तो नुक्ता की जो शुरुआत है डियर वो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद जी के द्वारा की गई थी। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। उम्मीद करता हूं कि एकदम नए प्रश्न आपको मिल रहे होंगे इस चैनल के माध्यम से, तो वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड सर्किल में, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताइएगा। प्रश्न नंबर छह कह रहा है, प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? गोविंद शंकर कुरूप को, सुमित्रा नंदन पंत को, रामधारी सिंह दिनकर को या महादेवी वर्मा को? तो प्रथम जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है डियर वो मलयालम कवि थे, कहीं ना कहीं आप जिनको जी शंकर कुरूप साठ में कह देते हैं, उनका पूरा नाम गोविंद शंकर कुरूप है। इसका ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है, नोट डाउन कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की। द्वियमुनम में कौन सा समास है? समास से रिलेटेड एक दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो द्वयमुनम में दिगु है, तत्पुरुष है, कर्मधारय है या व्ययीभाव समास है?
डियर बता दें, जहां पर पहले संख्या लगी हो वहां पर मोस्टली द्विगु समास होता है, लेकिन जब संख्या के बाद कोई विशेष नदी का नाम आ जाए तो वहां पर नदिस भिक्षु सूत्र से डियर अव्ययी भाव समास का निर्माण होता है। और यहाँ पर दुई के बाद यमुना लगी हुई है, यमुना एक विशिष्ट नदी है, इसलिए यहाँ पर अव्ययी भाव समास होगा। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है द्वियमुनम और पंचगवम, तो इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। द्वियमुनम और पंचगंगम या पंचगवम में हमेशा अव्ययी भाव समास होता है डियर। बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की, रसराज किस रस को माना गया है? तो रस में जो रसराज है डियर वो श्रृंगार रस को माना गया है। इसका ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है, नोट डाउन कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की, पहला नाटक नहुस के लेखक कौन माने जाते हैं? इस प्रश्न से आपको ये एक बात कंफर्म हुई कि जो पहला नाटक है उसका नाम क्या है, तो पहले नाटक का जो नाम है डियर वो नहुस है। ये किसकी रचना है? गोपाल चंद्र गिरधर की, किशोरी लाल की, लाला श्रीनिवास दास की या बनारसी दास जैन की? तो बता दें जो नहुस रचना है डियर ये है गोपाल चंद्र गिरधर की, इसका ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। लाला श्रीनिवास दी जी का पहला उपन्यास है परीक्षा गुरु, ये भी कई बार एग्जाम में आया है, तो आप लाला श्रीनिवास दास जी को भी नोट डाउन कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं आज के अपने अगले और अंतिम प्रश्न की। अंतिम प्रश्न कह रहा है उपसर्ग का प्रयोग वाक्य में कहाँ किया जाता है? देखिए डियर, उपसर्ग और प्रत्यय दो चीजें होती हैं, तो उपसर्ग हमेशा किसी वाक्य में या संज्ञा में सबसे पहले लग जाता है, तो यानी कि उपसर्ग का प्रयोग कहाँ करेंगे? पहले करेंगे, ये ऑप्शन एकदम करेक्ट है। अगर प्रत्यय पूछ ले तो ये हमेशा लास्ट में लगता है। दोनों कहीं ना कहीं जो है वो लग करके अर्थ बदलने में कामयाब हो जाते हैं। जैसे आप देखते हैं किसी कोई उदाहरण आप ले लीजिए, जैसे आपने देखा कि ये आप देख पा रहे हैं कि उपसर्ग में मर उपसर्ग लगा है, जैसे मर शब्द है इसमें आ उपसर्ग जैसे ही जोड़ दिया गया तो अमर हो गया। इस तरीके से जो उपसर्ग होते हैं ये वाक्यों की जो दिशा और दशा है उनको बदल देते हैं। और हिंदी में अगर उपसर्गों की बात करें डियर तो 22 उपसर्ग माने गए हैं। उम्मीद करता हूं सारे प्रश्न आपको एकदम क्लियर हुए होंगे। कोई सवाल आगे अगर आपका रह गया है इन प्रश्नों से रिलेटेड कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपका कितना स्कोर रहा जरूर बताइएगा। वीडियो कैसे लग रहे हैं इस चैनल पर ये भी आप निरंतर बताइएगा। ये प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो उत्तर प्रदेश में होने वाले सुपर टेट का एग्जाम होगा उसके लिए कहीं ना कहीं यह श्रृंखला रामबाण साबित होगी। चैनल पर जितने साथी पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल का सपोर्ट कीजिए। चैनल सिर्फ आपके लिए बनाया गया है। फिर मिलेंगे एक महत्वपूर्ण सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, थैंक यू.